आपके घुटनों में बहुत दर्द होता है या आती है आपके घुटनों में से आवाज़, आप सभी प्रकार के ट्रीटमेंट्स ले रहे हैं पर आप ये नहीं समझ पा रहे कि क्या हमें ये ट्रीटमेंट कंटिन्यू करने चाहिए या क्या अब हमें अपने घुटनों को रिप्लेस करा लेना ही चाहिए। तो आज का वीडियो आपके बहुत काम का होने वाला है, क्योंकि आज हम जानेंगे ऐसे सात कारण जिनके होने से आप ये सुनिश्चित कर सकते हैं कि अब वो स्टेज आ चुकी है कि अब आपके घुटने नहीं बचेंगे बिना रिप्लेसमेंट कराए। तो इसलिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा और ध्यान से देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब अवश्य कर लें। मैं हूं आपका physiotherapist doctor Abhinav Chaturvedi, director Rooprani health care Agra से। सबसे पहला इंडिकेशन है कि कई ऐसे काम हैं जिन्हें करने में आपको परेशानी होती है, आप उन्हें कर ही नहीं पाते। जैसे कि आपको नीचे बैठने में तकलीफ होती है, आप इसे अवॉइड करते हैं। कहीं भी आप जाते हैं तो आप ये देखते हैं कि हमें कहीं पे नीचे बैठना तो नहीं पड़ेगा, या फिर आपको कहीं पर सीढ़ियाँ चढ़नी पड़े तो आप उसे अवॉइड करने का प्रयास करते हैं कि सीढ़ियाँ क्यों चढ़नी है, घुटनों में बहुत दर्द होता है सीढ़ी चढ़ते वक्त। ये है आपकी पहली वजह। वजह नंबर दो है आपकी बिगड़ती हुई Osteoarthritis घुटनों की। देखिए, जब घुटनों में Osteoarthritis होती है तो हम इसे चार ग्रेड में डिवाइड करते हैं, स्टेज वन, टू, थ्री एंड फोर। जो पहली दो स्टेजेस हैं, इन तक जब तक आपके घुटने हैं तब तक इसे रोका जा सकता है, परंतु जब आपके घुटने की जो गठिया है, Arthritis है, वो स्टेज थ्री या फोर में पहुंच जाती है, तब ये बिल्कुल नामुमकिन सा हो जाता है कि आपके घुटनों को बचाया जा सके या उनका रिप्लेसमेंट हम रोक सके। इसलिए आपको ध्यान देना चाहिए इस पर कि आपके घुटनों में दर्द है तो सही समय पर किसी फिजियोथेरेपिस्ट को दिखाएं, किसी अपने फैमिली फिजिशियन को दिखाकर बात करें कि हमें दर्द हो रहा है, हम चल चल फिरने में असमर्थ हो रहे हैं। कई बार उम्र के साथ साथ हड्डियों की जो बोन डेंसिटी है वो घटती चली जाती है, जैसे कि Osteoporosis हो जाती है। ओल्ड एज में देखा है ना कि बोन डेंसिटी कम हो जाती है, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, टूटने लगती हैं या झड़ने लगती हैं। या फिर कई बार उम्र बढ़ने के साथ साथ मेनिस्कस इतने ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं कि बिना सर्जरी कराए काम चल ही नहीं सकता, परंतु आप अवॉइड करते हैं, उन्हीं के साथ अपने काम करते रहते हैं। ये गलत प्रैक्टिस है। अगर आपको का समय आ गया है घुटने बदलवाने का तो इन्हें बिल्कुल बदलवाइए। ज़्यादा देर कर देंगे तो सर्जन भी ये कहता है कि अब हम नहीं बदल पाएंगे, अब हमें इम्प्लांट लगाने की स्पेस नहीं मिल रही। इसलिए इन चीज़ों का ध्यान रखिए, समय पर अपने घुटनों को रिप्लेस करा लीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसके लिए एक लाइक तो बनता है, जिससे हमारा मोटिवेशन बना रहे। आपकी वजह नंबर तीन है, हमें घुटनों में दर्द है, डिजनरेशन हो रहा है, गठिया हो ही रही है, आपको पता है कि आपको गठिया है, पर दिन में तो आप मैनेज कर लेते हैं, आप काम करते हैं, सारे काम आराम से पूर्ण हो जाते हैं, परंतु जैसे ही आप लेटते हैं या रेस्ट करने के लिए जाते हैं, रात को सोने के लिए जाते हैं, तब आपको जो पेन की इंटेंसिटी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, वो अनबेरेबल पेन हो जाता है। कई बार तो ये तक होता है कि रात को दर्द इतना है कि व्यक्ति सो ही नहीं पाता, आप परेशान होकर उठ के बैठ जाते हैं, पैरों को सहलाते रहते हैं। तो यही वो समय है जब आपको ये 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 जान लेना चाहिए कि हाँ अब वो समय आ चुका है, बहुत देरी नहीं करनी चाहिए, हमें अपने घुटने बदलवा लेने चाहिए। आपकी जो वजह नंबर चार है वो है आपके घुटनों की सूजन। आपके घुटनों में गठिया है ये आपको पता है, आपके दर्द हो रहा है ये आपको पता है। अब आप सभी प्रकार के इलाज कर रहे हैं, आप मेडिकेटेड ऑयल्स का प्रयोग कर रहे हैं अपने घुटनों पर, गर्म सिकाई कर रहे हैं, मेडिसिन ले रहे हैं, physiotherapy करा रहे हैं, परंतु आपके घुटनों की जो सूजन है वो जा ही नहीं रही, वो 24 घंटे वहीं की वहीं बनी हुई है, कभी थोड़ी कम होती है कभी बढ़ जाती है, बट वो सूजन जा ही नहीं रही। ये एक बहुत बड़ा इंडिकेशन है कि हाँ अब जब कोई प्रयास काम नहीं आ रहा तो हमें अपने घुटने बदलवा लेने चाहिए, रिप्लेसमेंट करवा लेना चाहिए। बट आपसे एक चीज़ कहूँगा, जब आप ये निर्णय कर ही रहे हैं तो थोड़ी सी एक्सरसाइज कंटिन्यू करें सर्जरी के पहले, क्योंकि ये एक इलेक्टिव सर्जरी होती है। अगर ऐसा करेंगे तो पोस्ट ऑपरेटिव रिकवरी अच्छी आपकी हो जाएगी। अब आप हमें कमेंट करके बताएंगे कि क्या आपको भी ऐसी कोई समस्याएं हो रही हैं और आप डायलेमा में हैं, दुविधा में हैं कि हाँ हम सर्जरी कराएं या ना, तो आपकी मदद हम कर सकते हैं अगर, तो हमें अच्छा लगेगा आपकी वो दुविधा दूर करने में। जो वजह नंबर पाँच है वो बहुत ही क्लियर कट है। आपके पैरों में दर्द है, सूजन है, बहुत ज़्यादा डिफॉर्मिटी सी डेवलप हो रही है और आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं इसके लिए, पर अब कोई ट्रीटमेंट आपके काम नहीं आ रहा। ना तो वो मेडिसिन काम आ रही हैं जो आप अपने दर्द के लिए ले रहे थे घुटने के, नहीं वो ऑयल काम आ रहे हैं आपके जिनको लगाकर आपको पहले आराम मिल रहा था। इवन आप physiotherapy का ट्रीटमेंट ले रहे हैं, आपके फिजियोथेरेपिस्ट आपको कंजर्वेटिवली ट्रीट कर रहे हैं, पर अब इन सभी का जो प्रभाव है वो धीमे धीमे कम होता जा रहा है, घटता चला जा रहा है। तो ये बहुत ही क्लियर कट साइन है कि अब वो क्षमता आपके घुटनों की ख़त्म हो चुकी है कि अब आपके घुटने और सहन नहीं कर पाएंगे। आपको ये निर्णय कर लेना चाहिए कि हाँ अब हमें अपने घुटने बदलवाने ही हैं। अगर आप किसी भी दुविधा में हैं, किसी संशय में हैं, तो नीचे दिए गए नंबर्स पे आप हमें कॉल करके संपर्क कर सकते हैं और अपनी दुविधा हमसे शेयर करिए, हमसे वो सवाल करिए कि जिससे आपकी वो दुविधा दूर हो सके और आप ये निर्णय कर सकें कि हाँ अभी आपको physiotherapy और मैनेजमेंट और ट्रीटमेंट कंटिन्यू करना है या फिर आपको अब सर्जरी करवा लेनी चाहिए। आपने जान लिए वो पांच सिग्नल जिनके होने से आप ये सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपको नी के रिप्लेसमेंट कराना है। अभी दो सिग्नल बाकी हैं, पर थोड़े से प्रिकॉशन जान लीजिए कि आप इस स्थिति से बच कैसे सकते हैं। तो पहला प्रिकॉशन ये है कि जब आपके घुटनों में हल्का फुल्का दर्द भी शुरू हो तो तत्काल प्रभाव से अपने फैमिली फिजिशियन को संपर्क करिए, क्योंकि वो जानते हैं आपकी फैमिली हिस्ट्री, आपकी पूरी मेडिकल हिस्ट्री, आपको सही राय दे पाएंगे।
इसके पश्चात किसी अच्छे फिजियोथेरेपिस्ट को संपर्क करिए, आसपास जो जो अच्छे फिजियोथेरेपिस्ट हो या आप हमें भी संपर्क कर सकते हैं कि अब आपको इसके लिए क्या करना चाहिए कंजर्वेटिव मैनेजमेंट में। क्या आपको सप्लीमेंट्स लेने हैं, या आपका काम physiotherapy की कुछ एक्सरसाइजेस से चल जाएगा, या आपका काम टहलने से चल जाएगा। आपको कैसे फुटवेयर पहनने चाहिए इस पर ध्यान दीजिए, आप कैसे सरफेस पे चलते हैं इस पर ध्यान दीजिए, आपका चलना फिरना या आपका काम करने का पोस्चर क्या रहता है इस पर ध्यान दीजिए, कहीं आप बहुत ज़्यादा नीची जगह पर तो नहीं बैठते हैं। तो कुछ इस प्रकार के प्रिकॉशंस पे ध्यान दीजिए, इनको अपने जीवन शैली में ढालिए जिससे आपके घुटनों का जो डैमेज हो रहा है वो रुके। और अपनी डाइट पे भी ध्यान दीजिए, क्योंकि कई बार क्या होता है आपके जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द इसलिए भी हो सकता है कि आपकी डाइट ख़राब है, आपकी दिनचर्या ख़राब है, तो अपनी डाइट को भी अच्छा करिए। या फिर आपकी बॉडी में टॉक्सिन्स भी डेवलप हो सकते हैं जिसकी वजह से भी आपको जॉइंट में या नी में पेन हो सकता है। तो अगर आप जानना ये चाहते हैं कि अपनी बॉडी को डिटॉक्स कैसे करेंगे इन इन पेन्स को रिलीव करने के लिए, तो इस पर पूरा एक वीडियो अवेलेबल है आई कार्ड में, जिसका हम लिंक ड्रॉप कर रहे हैं। इस वीडियो के बाद जाकर उसको अवश्य देख लीजिएगा, जिससे आप अपनी बॉडी को डिटॉक्स भी कर सकें। जो छठवां इंडिकेशन है वो है आपकी बढ़ती हुई उम्र। क्या होता है, जो Osteoarthritis है वो दो प्रकार की होती है, एक होती है ट्रॉमेटिक, एक होती है डिजेनरेटिव। डिजेनरेटिव Osteoarthritis के बारे में तो आप सभी लोग जानते हैं, जनरली ये हड्डियों के घिसने की वजह से होती है या उम्र की वजह से होती है। पर एक होती है ट्रॉमेटिक, जैसे आपने खिलाड़ियों को देखा होगा या कहीं कभी किसी के चोट लग गई, एक्सीडेंट हो गया, उस केस में भी कम उम्र में गठिया शुरू हो जाती है। पर क्या होता है, एक इम्प्लांट की जो Knee Replacement में इम्प्लांट करते हैं सर्जन लोग और जो ऑर्थोपेडिक सर्जन हैं, उसकी अपनी एक शेल्फ लाइफ होती है, लगभग 20 से 25 साल मानी जाती है। अगर किसी व्यक्ति के गठिया कम उम्र में, कम उम्र में शुरू होती है तो हम ये प्रयास करते हैं कि उनकी सर्जरी अभी टाली जाए, क्योंकि इम्प्लांट की लाइफ है, तो इसीलिए उनका कंजर्वेटिव मैनेजमेंट के साथ ट्रीटमेंट किया जाता है। उनको कुछ ब्रेसेस दिए जाते हैं या उन्हें चलने फिरने के लिए कम कहा जाता है, या फिर अगर वो एथलीट है तो उनसे कहा जाता है कि आप गेम कम खेलें या गेम को छोड़ दें, जिससे कि उनका उनका घुटना लंबे समय तक बचा रहे और उम्र में काफ़ी लेट जाकर उनके घुटने की सर्जरी करनी पड़े। पर जब आपकी उम्र 50-55 से ऊपर है या 60 से ऊपर है, उस केस में आपको अगर गठिया हो रही है तो फिर ये माना जाता है कि हाँ अब घुटने रिप्लेस करा लेने चाहिए, क्योंकि अगर ज़्यादा उम्र हो गई, 70-75 से ऊपर निकल जाए और आपकी की जो बोन है उसकी कंडीशन ज़्यादा ख़राब हो जाए, तब जो इम्प्लांट है उसे रखने में भी समस्या होगी, उसको प्लेस करने में भी समस्या होगी। अगर ठोस जगह बोन में नहीं बन पाएगी तो इम्प्लांट स्टेबल नहीं रहेगा, वो निकल सकता है। इसलिए बोन की कंडीशन देखते हुए एक सुनिश्चित उम्र में नी का रिप्लेसमेंट हो जाना चाहिए। आमतौर पर ये माना जाता है कि 60 से 65 के बीच में रिप्लेसमेंट करवा लीजिए अगर आपकी अगर आपको गठिया हो रही है और कंडीशन बिगड़ती चली जा रही है। यूँ तो सर्जरी 80 साल की उम्र में भी होती है घुटने की, पर उस केस में ये देखा जाता है कि अगर बोन की कंडीशन अच्छी है तब जाके ये सर्जरी होती है। अगर कंडीशन उस केस में बोन की अच्छी नहीं होगी तो सर्जरी करने में बहुत तकलीफ होती है, फिर रिप्लेसमेंट के लिए मना कर दिया जाता है। इसीलिए सही उम्र में रिप्लेसमेंट करवा लें, किसी के बहकावे में या भ्रम में ना रहें, अन्यथा लेट हो गए तो बहुत समस्या होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लग रही है तो इस वीडियो को हर उस व्यक्ति तक शेयर करिए जिसके घुटनों में थोड़ा बहुत भी दर्द हो रहा है, शुरुआत हो चुकी है गठिया की, जिससे कि वो भी समझ जाएं, अपने घुटनों का ध्यान रखें अभी से। और अगर उनकी घुटनों की कंडीशन बिगड़ रही है तो और उनको डॉक्टर ने कहा है, ऑर्थोपेडिशियन ने कहा है कि अब आपको सर्जरी करवा लेनी चाहिए, तो वो हिचकिचाएं नहीं, दुविधा में ना रहें, तुरंत से ये, ये निर्णय करें और अपने ऑर्थोपेडिक सर्जन से मिलकर अपने घुटने के बदलने की तारीख तय करें। जो सातवां और आखिरी इंडिकेशन है वो है आपकी हड्डियों की डिफॉर्मिटी। कई बार लोग हमारे पास आते हैं कि डॉक्टर साहब हमें एक्सरसाइज बता दीजिए, पर जब हम देखते हैं कि उनके घुटनों में तो डिफॉर्मिटी डेवलप हो रही है, घुटने हमारे कायदे में तो मिलने चाहिए बट वो मिल नहीं पा रहे, उनके घुटने धनुष के आकार के हो गए हैं। जब ऐसा हो जाता है तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है, कोई एक्सरसाइज नहीं है, कोई मेडिसिन नहीं है जो आपके घुटनों की वो डिफॉर्मिटी ठीक कर दे। उस केस में जब आपको गठिया हो रही है, पैरों में दर्द है, सूजन है, तब नी का रिप्लेसमेंट ही एकमात्र उपाय बचता है जिससे आपके वो कष्ट खत्म हो सकते हैं, आपके चलने फिरने में आराम आ सकता है, आपके कमर का दर्द जा सकता है कि नी का रिप्लेसमेंट करा लिया जाए। जी हाँ, आपने सही सुना। जब भी डिफॉर्मिटी डेवलप होगी आपके घुटने में तो एक तो आप ऐसे ऐसे चलना शुरू करेंगे, डक वॉकिंग शुरू हो जाएगी, और दोनों घुटनों की लेंथ बिगड़ेगी तो आप ऊंचा नीचा चलेंगे, आपकी पेल्विस ऊंची नीची पड़ेगी। इस वजह से कई बार व्यक्ति के या मरीज़ के पीठ में भी दर्द शुरू हो जाता है। तो अब आप समझें, आपकी पीठ में दर्द होने की वजह सिर्फ आगे झुकना या गलत तरीके से सामान सामान उठाना ही नहीं होता, आपकी पीठ का दर्द आपके घुटनों की वजह से भी हो सकता है या एड़ी की किसी चोट की वजह से भी हो सकता है। यहाँ हम बात कर रहे हैं घुटने के बारे में, इस पर ध्यान दीजिए। जब ऐसा होगा तो इसके बाद धीमे धीमे जब ये समस्या लंबे समय तक चलती रहेगी, आप इस पर ध्यान नहीं देंगे, आप इसे नज़रअंदाज करते रहेंगे, तब ये आपकी गर्दन तक दर्द कर सकती है। तो अब आप समझ रहे हैं, दर्द शुरुआत, दर्द की शुरुआत हुई थी घुटने में, डिफॉर्मिटी हुई थी घुटने में, मगर साथ में कमर भी चली गई और रही सही जो गर्दन थी उसमें भी दर्द शुरू हो गया। तो मैं आप सभी से अनुरोध करूंगा हाथ जोड़कर कि अगर आपके घुटनों में ये डिफॉर्मिटी शुरू हो गई है, दोनों घुटने दूर जाने लगे हैं, धनुष के आकार के बनते जा रहे हैं, तो अब और वेट ना करिए। अगर आपकी उम्र 50 से ऊपर है तो मैं तो कहूँगा अपने घुटने बदलवा लीजिए, रिप्लेसमेंट करा लीजिए। अपने जीवन की जो क्वालिटी है उसे अच्छा करिए और स्वस्थ जीवन जीने का प्रयास करिए। और साथ में अपने इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए, जिससे कि ऐसी अच्छी अच्छी जानकारियाँ जो हम आप तक पहुँचाना चाहते हैं वो समय से पहुँचती रहें, आप उनका लाभ उठाते रहें। अगर आप चाहते हैं कि आपके आपके घुटनों की जो गठिया है वो और ना बढ़े, दर्द और ना बढ़े, आपको घुटने रिप्लेसमेंट ना कराने पड़े, तो कुछ ऐसी गलतियां हैं जो अनजाने में आप करते हैं, अगर आप जानना चाहते हैं उनको तो राइट वाली वीडियो जाकर देखिए, आपको बहुत लाभ मिलेगा। और हाँ, अपने घुटनों के दर्द को दूर रखने के लिए, मजबूत रखने के लिए कैल्शियम डाइट क्या लेनी चाहिए वो जानना चाहते हैं तो लेफ्ट वाले वीडियो को जाकर देखिए। निश्चित ही तौर पे आप जान जाएंगे कि हमें कैल्शियम की पूर्ति के लिए क्या खाना चाहिए। धन्यवाद।